मेरे प्रिय छात्र छात्राओं, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। मेरे प्रिय बच्चों, आप लोगों को पता है कि आपके अपने चैनल GYANKOSH Education से आपका जो बोर्ड 2022 का एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें कोविड नाइन्टीन के वजह से 30% कोर्स कट गया है, उसको छांट करके यानी उसको हटा करके मैं स्पेशली बोर्ड के लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। हालांकि मेरा, अ, मेरे चैनल पे इसके पहले सारा का सारा वीडियो अपलोड है, लेकिन सब छोटे-छोटे पार्ट में है। यहाँ आपको बस एक ही पार्ट में मैं कोशिश किया हूँ कि, अ, एक पार्ट को एक ही वीडियो में अपलोड कर दूँ, ठीक है ना। तो उस तरह से आपको यहाँ से वीडियो मिल रहा है। और गद्य, काव्य, संस्कृत, व्याकरण, हर एक चीज़ का जो बोर्ड के अकॉर्डिंग है उसका वीडियो यहाँ से आपको मिल रहा है। तो आप मेरे साथ बने रहिए। इसके पहले वीर वीरेण पूज्यते का, अ, आप पढ़ चुके होंगे, उसका अनुवाद उस पाठ को मैं अपलोड कर दिया हूँ। अगर नहीं पढ़े होंगे तो, अ, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के आप उसको पढ़ सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं पूरा बाकायदे, अ, हर एक प्लेलिस्ट का लिंक दे चुका हूँ, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो आइए आज हम लोग पढ़ते हैं जो आपके सिलेबस में है वीरः वीरेण पूज्यते, इसका, अ, अभ्यास प्रश्नों का हम लोग अध्ययन आज करते हैं। तो देखिए, इसमें जो पहला प्रश्न है, अलछेंद्र कह आसीत, ठीक है ना, अलछेंद्र कह आसीत, इसका उत्तर हो जाएगा कह के जगह पर आप लिख देंगे यवन राजः, यवन राजः। अब उत्तर आपका हो जाएगा अलछेंद्र यवन राजः आसीत। क्लियर। चलिए दूसरा देखिए, पुरुराजः कह आसीत, तो कह के जगह पर यहां लिख देंगे एकः वीरः आसीत, या भारतीय वीरः कर लीजिए तो और बढ़िया रहेगा। अ, एकः, ऐसे लिखिए, एकः भारतीय वीरः, एकः भारतीय वीरः आसीत। क्लियर हो गया। तीसरा देखिए, पुरुराजः केन सह युद्धम अकरोत्, तो केन के जगह पर क्या लिख देंगे, अलछेंद्रेण, अलछिंद्रेण। अब उत्तर हो जाएगा आपका पुरुराज अलछिंद्रेण सह युद्धम अकरोत्। क्लियर? चलिए चौथा देखिए, चौथा, वीरा केन पूज्यते, तो केन के जगह पर लिख देंगे वीरेण। तो अब इसका उत्तर ऐसे हो जाएगा, वीरः वीरेण पूज्यते। पांचवा देखिए, आम्भीक अलक्षेन्द्रस्य कह आसीत, तो कह के जगह पर लिख देंगे सखा या मित्र, ठीक है ना, सखा लिखिए, सखा आसीत। तो उत्तर हो जाएगा आम्भीक अलक्षेन्द्रस्य सखा आसीत। क्लियर? चलिए अगला देखिए, जो आपका छठा प्रश्न है, सिंहस्तु सिंह एव बने वा भवतु पंजरे वा इति कह प्रत्युत्तरम। कह के जगह पर लिख देंगे पुरुराजः, पुरुराजः। अब आपका उत्तर बनेगा सिंहस्तु सिंह एव बने वा भवत पंजरे वा इति पुरुराजः प्रत्युत्तरम अददात। क्लियर हुआ ना? चलिए तीसरा देखिए, ए सातवां देखिए, केन कारणेन पुरुराजः अलक्षेन्द्रस्य मैत्री संधिम अस्वी अस्वीकारयत। तो इसका उत्तर कुछ ऐसे होगा, आपको लिखना पड़ेगा, लिखिए जो मैं लिख रहा हूँ। अलक्षेंद्र, इसका उत्तर यहाँ से लिखते चलिए, अलक्षेंद्र भारतम विभज्य, भारतम विभज्य भारत को विभाज, अलक्षेंद्र भारत को विभाजित करके जेतुम, जेतुम अवांछयत, माने जीतना चाहता है, अवांछयत, जेतुम अवांछयत माने जीतना चाहता था। इति कार कारणेन, इति कारणेन, इति कारणेन। अब आगे देखिए, आगे प्रश्न से आप उठा लेंगे, पुरुराजा अलक्षेंद्रस्य मैत्री संधिम अस्वीकारयत, इतना प्रश्न से उठा लेंगे। तो ये वाक्य थोड़ा सा लंबा हो रहा है क्योंकि प्रश्न ही उसी तरह से पूछा हुआ है, नहीं तो मैं कोशिश ये किया हूँ कि वाक्य छोटा छोटा हो, लेकिन चलिए कोई बात नहीं है। आठवां देखिए, पुरुराजा अलच्छिन्द्रस्य कस्या संदेशम अकथयत। तो कस्या के जगह पर आप लिख देंगे गीतायाः, गीतायाः, तो हो जाएगा पुरुराजा अलच्छिन्द्रम गीतायाः संदेशम अकथयत, ठीक है ना। अगला देखिए नौ, दसवां नहीं नौवा, नौवा, नौवा देखिए, अलच्छिन्द्रः सेनापतिम किम आदिशत, ठीक है ना। तो लिखेंगे, इतना प्रश्न से लिख लेंगे, अलच्छिन्द्रः सेनापतिम किम हटा देंगे, आदिशत, अलच्छिन्द्र सेनापतिम आदिशत। अब उसके आगे लिखिए जो मैं लिखवा रहा हूँ, यत, आदिशत के बाद लिखेंगे यत, अलच्छिन्द्र सेनापतिम आदिशत यत वीरस्य, वीरस्य पुरुराजस्य, पुरुराजस्य बंधनानि, बंधनानि, बंधनानि मोचय, मोचय। क्लियर हुआ ना। तो ये हो गया नौवां। अब आइए हम लोग देखते हैं दसवां। दसवां है गीतायाः कः संदेशः। तो लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, हाँ लिखिए, युद्धे हतो, युद्धे, युद्ध क्या सेलेक्ट हो गया, हम्म, एक मिनट फिर से देखिए, युद्धे हतो वा प्राप्स्यसि, प्राप्स्यसि स्वर्गम, प्राप्स्यसि स्वर्गम। आगे लिखिए, जित्वा वा, जित्वा वा, जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम, भोक्ष्यसे, भोक्ष्यसे महीम।
आगे लिख लेंगे इति गीताया संदेश, इति गीतायाः संदेशः, ठीक, हाँ ये हो गया। आगे देखिए ग्यारहवा देखिए, अलछेंद्र पूर्व किम अपृच्छत। तो अलछेंद्र पूर्व किम के जगह पर लिख देंगे, किम के जगह पर गीताया संदेश लिख देंगे, गीतायाः संदेशः, गीतायाः संदेशः अपृच्छत हो जाएगा। माने अलछेंद्र पूर्व गीताया संदेशः अपृच्छत, ये इसका उत्तर हो जाएगा। बारह देखिए, बारहवा देखिए, भारत विजयम न केवल दुष्करम असंभवो अपि कस्य उक्तिम, कस्य के जगह पर लिख देंगे पुरुराजस्य, पुरुराजस्य ऐसे लिखेंगे। क्लियर? तो भारत विजय न केवलम दुष्कर असंभवो अपि पुरुराजस्य उक्ति, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा इस तरह से। तेरह देखिए, तेरहवा क्या कह रहा है, भारतम एकम राष्ट्रम इति विरुद्धम कस्य उक्ति। अब ये पूछ रही है किसकी उक्ति है, तो इसको आप लिख देंगे अलक्षेंद्रस्य, अलक्षेंद्रस्य। अब इसका उत्तर ऐसे आपका हो जाएगा, भारतम एकम राष्ट्रम इति विरुद्धम अलक्षेंद्रस्य उक्ति। चौदहवा देखिए, अलक्षेंद्रः पुरुराजस्य केन भावेन हर्षितः अभवत्। केन भावेन, तो केन के जगह पर लिख देंगे वीर, वीर भावेन, ठीक है ना, वीर भावेन। तो उत्तर हो जाएगा अलक्षेंद्र पुरुराजस्य वीर भावेन हर्षितः अभवत्। पंद्रह देखिए, किम जित्वा भोक्ष्यसे महीम, तो आप किम के जगह पर लिख देंगे माने क्या जीत कर, तो युद्धम जित्वा माने युद्ध को जीत कर, युद्धम, तो उत्तर हो जाएगा आपका युद्धम जित्वा भोक्ष्यसे महीम। क्लियर है ना? चलिए इतना रहा आपका प्रश्नोत्तर। अब आप आइए संस्कृत का अनुवाद। तो संस्कृत का अनुवाद अभी मैं करा दे रहा हूँ, यहाँ नीचे है, तो इसको हम बाद में देख लेते हैं, लेकिन पहले आप आइए व्याकरणात्मक प्रश्नों को देख लिया जाए, ठीक है ना।
व्याकरणात्मक प्रश्न देखिए, जो पहला प्रश्न है वो क्या पूछ रहा है? पहला प्रश्न कह रहा है कि राष्ट्रद्रोह हिमाद्रि विश्व विजयी में समास कर समास का नाम बताइए। तो देखिए राष्ट्रद्रोह का क्या हो जाएगा समास विग्रह? राष्ट्रस्य द्रोह, राष्ट्रस्य द्रोह, राष्ट्रस्य द्रोह माने राष्ट्र का द्रोह, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ये आपका हो जाएगा समास, जिसमें आप जानते हैं विभक्ति रहता है, वह कौन समास होता है? तत्पुरुष। हिमाद्रि में भी वही होगा, हिमस्य अद्रि, समास वही हो जाएगा, तत्पुरुष समास। विश्व विजयी में हो जाएगा विश्वस्य विजयी, विश्वस्य, विश्व का विजयी, विश्व विजय, हाँ विश्वस्य ही होगा, विश्वस्य, विश्व का विजेता, विश्वस्य विजयी। तो ये भी आपका वही हो जाएगा, तत्पुरुष समास ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं दूसरा प्रश्न, इसमें का व्याकरणात्मक का। ये कह रहा है कि महोत्सव चास्य द्रोहाच वीरो अपि में संधि विच्छेद कीजिए, तो कर लीजिए। तो महोत्सव का हो जाएगा महाधन उत्सव, क्या हो जाएगा? महाधन उत्सव, ठीक। चास्य क्या हो जाएगा? च धन अस्य, ये हो गया चास्य का। द्रोहाच हो जाएगा द्रोहाह, विसर्ग हो जाएगा, धन च, ऐसे होगा, द्रोहाह धन च। वीरो अपि में क्या हो जाएगा? वीरः, वीरः धन अपि, वीरः धन अपि, ऐसे हो जाएगा, ठीक। अब आइए तीसरा क्या कह रहा है, पूर्वकालिक क्रिया मक्तवाल्य प्रत्यय जोड़कर पाठ में आए हो उन्हें लिखिए और उनका अर्थ। चलिए पाठ से छांटने की बात कर रहे हैं, इसको छोड़िए। हाँ, आगे चौथा देखिए, प्राप्स्यसि भोक्ष्यसे अस्माकम तौ, इन क्रियापदों और शब्दों में क्रमशः पुरुष वचन लकार और विभक्ति लिखिए। अच्छा, तो इसमें आपको मैं बता दूं, अब आपका इन दोनों का लिखना है पुरुष वचन, ठीक है ना, और लकार, और इन दोनों का लिखना है विभक्ति। केवल विभक्ति पूछ रहा है ना, हाँ केवल विभक्ति पूछ रहा है, तो इन दोनों का विभक्ति पूछना तो पूछ रहा है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, प्राप्स्यस्य और भोक्ष्यस्य दोनों का जो पुरुष आपका होगा यह मध्यम पुरुष होगा। कौन पुरुष होगा? मध्यम पुरुष होगा। इस दोनों का वचन एक वचन होगा, एक वचन होगा। और इन दोनों का लकार जो है लृट लकार होगा, लृट लकार भविष्यत काल, ठीक है ना। तो इस तरह से ये हो गया। अस्माकम और तौ देखिए, अब इसमें आपको विभक्ति पूछ रहा है। तस्माकम माने हमारा होता है, तौ माने तुम्हारा होता है, तो इसमें हो जाएगा षष्ठी विभक्ति एक वचन। अलग वचन तो नहीं पूछ रहा, लेकिन लिख लीजिए एक वचन, षष्ठी एक वचन। क्लियर हुआ ना? चलिए अब आगे देखिए अनुवाद। तो अनुवाद यहाँ ऑलरेडी पड़ा हुआ है, इसको हमको बहुत ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। देखिए लिखा है, यवन सेनापति बंदी पुरराज को लाता है, यवन सेनापति बंदीना पुरराजम आनयत। ख, वीर भाव ही वीरता होती है, तो वीर भाव एवं वीरता भवति। ग, वीर के द्वारा वीर पूजा जाता है, वीर वीरेण पूज्यते। घ, भारत, तुम भारत को जीतना चाहते हो, तुम भारतम जेतुम इच्छसि। अंग, सॉरी, अंग, यह हमारा आंतरिक विषय है, ऐसा अस्माकम आंतरिक विषय। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो और आपको मेरे पढ़ाने से लाभ प्राप्त हो रहा हो तथा यहाँ से आप कंप्लीट कोर्स मुफ्त में प्राप्त करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपके जितने भी दोस्त हैं, जो भी ग्रुप है, जो दोस्तों का ग्रुप है, उन सभी ग्रुप में इसको, इस ज्ञान को फैलाइए, ताकि यह ज्ञान सिर्फ आपके तक सीमित न हो, आपके दोस्त को भी पता चले, वह भी अच्छे मार्ग से दसवीं का परीक्षा पास करे। यह हम सबका उद्देश्य होना चाहिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, घटता नहीं है। तो हम दोनों लोगों का एक ही उद्देश्य होना चाहिए बेटा, ठीक है ना। तो आप अपने दोस्तों का अधिक से शेयर कीजिए। वीडियो अच्छा लग रहा है, समझ में सब कुछ आ जा रहा है तो लाइक भी करते चलिए। उसके बाद से देखिए मैं कैसे कितना बेहतर ढंग से आपकी तैयारी करवा दे रहा हूँ, और आप परीक्षा में निश्चित है कि 90 प्लस नंबर तो लेकर के आएंगे ही।
और कहीं कोई दिक्कत अगर हो रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें बता दीजिए, उसका सही सही आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए। थोड़ा सा <clears throat> जुकाम है इसलिए इसको मैनेज करिएगा, ठीक है ना। लेकिन फिर भी आपका कोर्स कंप्लीट करवाना है तो वीडियो थोड़ा सा डालना ही पड़ेगा जल्दी जल्दी, क्योंकि नाइन्थ का, टेंथ का, फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर का, मतलब ग्यारहवीं का, बारहवीं का, सबका मैं वीडियो एक साथ अपलोड कर रहा हूँ। इसलिए आपका वीडियो पर डे न मिल करके दो दिन पर, तीन दिन पर मिल रहा है, तो उसको मैनेज करिएगा। लेकिन इतना है कंप्लीट कोर्स मैं तैयार करवा दूंगा। चलिए आगे देखिए। च, सागर के उत्तर में भारतवर्ष है, तो समुद्र से उत्तरे भारतवर्षम अस्ति। छ, भारत विजय क्या मेरे लिए दुष्कर है? अनुवाद होगा किम में भारत विजय दुष्कर। तो इस तरह से आपका ये अनुवाद भी कंप्लीट हो जाएगा। तो बेटा आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएंगे। कमेंट करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, मुझे लगता है कि क्या मैं आपको जिस हिसाब से पढ़ाना चाह रहा हूँ मैं पढ़ा पा रहा हूँ नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, मैं आपको जिस हिसाब से समझाना चाह रहा हूँ मैं आपको समझा पा रहा हूँ कि नहीं समझा पा रहा हूँ, या अगर कोई सुझाव आप चाहते हैं देना कि सर ऐसे नहीं ऐसे पढ़ाई, ऐसे नहीं ऐसे पढ़ाई, तो हम लोग समझ में आएगा, तो ये भी इस सुझाव का भी स्वागत है। तो जो कुछ भी है आपके दिमाग में आप कमेंट में अवश्य लिखिए, अच्छाई भी और बुराई भी दोनों आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मैं बुराई बड़े अच्छे ढंग से स्वीकार करता हूँ। बुराई का मतलब अपनी कमी, हमें अपनी कमी नहीं पता है ना, आप बताएंगे तो हम अपनी कमी को जान लेंगे और बेहतर ढंग से आपको और कुछ दे सकते हैं। लेकिन आशा है कि आपको अच्छे ढंग से समझ में आ रहा होगा। तो इसलिए इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इस चैनल को तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी भेजिए वीडियो और उनको भी सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए, ताकि उनको भी लाभ मिले और जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे, पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो उसके लिए बेहतर होगा कि अगर आप बेल आइकन को भी पुश कर देते हैं तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। चलिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में।